ये class 12th geology यानी कि भूविज्ञान, इसके पहले वाले वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर 10 तक करवा दिए थे और अभी हम लोग क्वेश्चन नंबर 11 से शुरू करेंगे। ये आपको मैं यहाँ पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस का तैयारी करवा रहा हूँ, इसी से आपके multiple choice questions बन जाएंगे। Multiple choice questions में क्या रहता है कि चार ऑप्शन रहेगा जिसमें से एक करेक्ट होगा और वही आपको क्या होगा, चुनना होगा। तो यहाँ पर मैं आपको डायरेक्ट आंसर बता देता हूँ, यदि एग्जाम में आए तो आंसर तो वही रहेगा, ठीक है ना, इसलिए कोई घबराना नहीं है। आपको बस इस वीडियो को पूरा देखना है और जो जो क्वेश्चंस आपको लगे कि आपके कॉपी में होना चाहिए तो वे आप क्वेश्चंस अपने कॉपी में लिख लेंगे, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर अभी हमारा क्वेश्चन नंबर 11 से शुरू होगा और क्वेश्चन नंबर 11 इधर देखिए क्या हमने लिखा है कि पृथ्वी की आयु, ठीक है, कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, इसीलिए आप वीडियो को पूरा देखिए और बेहतरीन से बेहतरीन आप लोग तैयारी अपना शुरू कर दीजिए, ठीक है। चलिए देखिए पृथ्वी की आयु, तो पृथ्वी की आयु हमारा कितना है, 4.5 बिलियन वर्ष है, ठीक है। चलिए तो इसका उत्तर हमारा क्या हो जाएगा, 4.5 बिलियन वर्ष, ठीक है। चलिए इसको हम लोग कह सकते हैं यहाँ पर 4.5 अरब वर्ष, ठीक है। चलिए इस प्रकार से यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 11 हो जाता है। अब लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर 12 की ओर। देखिए क्वेश्चन नंबर 12 आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर क्या कहा जा रहा है। क्वेश्चन नंबर 12 में है कि हमारा अश्वमीभवन के कारण जीव जंतु तथा पेड़ पौधे के अवशेष किसमें परिवर्तित होते हैं? तो किसमें परिवर्तित होते हैं? तो ये हमारा क्या हो जाएगा, शिलाओं में परिवर्तित होते हैं, ठीक है। चलिए तो इसका यहाँ पर उत्तर क्या हो जाएगा, हमारा आंसर क्या हो जाएगा, शिलाओं, शिलाओं। क्लियर। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 13 को। देखिए क्वेश्चन नंबर 13 इधर क्या कहते हैं, देखिए क्वेश्चन नंबर 13, क्वेश्चन नंबर 13 हमारा है कि भू आकृतीय आधार पर भारतीय प्रायद्वीप को कितने भागों में विभाजित किया गया है? तो ये जो है वे हमारा तीन भागों में विभाजित किया गया है। तो यहाँ पर इसका उत्तर क्या हो जाएगा हमारा, तीन भागों में, तीन भागों में, ठीक है। देखिए भू आकृतीय आधार पर भारतीय प्रायद्वीप को तीन भागों में क्या किया गया है, विभाजित किया गया है, याद रखिएगा। चलिए अब हम लोग देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14 को। देखिए क्वेश्चन नंबर 14 इधर क्या कहते हैं कि स्तर के अनुरूप अनुस्तरीय अंतर्वर्धी आकृति के आग्नेय चट्टान को क्या कहते हैं, ठीक है। चलिए आपको बताना है क्या होगा इसका आंसर क्या होगा, ठीक है, आप लोग कमेंट के माध्यम से, ठीक है। चलिए देखिए, चलिए आपको मैं बता दूं यहाँ पर इसका आंसर जो होगा वे हमारा क्या होगा, सिल, ठीक है, सिल होगा, यानी कि कॉन्कोडेंट रॉक जिसे हम लोग कहते हैं, ठीक है। चलिए तो वही वाला हमारा होगा यहाँ पर, तो इसका आंसर हम लोग लिख सकते हैं यहाँ पर सिल, ठीक है, क्या होगा, सिल।
ये वाला, ठीक है ना। चलिए इसको हम लोग क्या कहते हैं, तो इसको हम लोग कहते हैं कॉन्कोर्डेंट रॉक्स, ठीक है। चलिए याद रखिएगा, स्तर के अनुरूप अनुस्तरीय अंतर्वर्धी आकृति के आग्नेय चट्टान को हम लोग क्या कहते हैं, सिल कहते हैं, ठीक है। चलिए अब हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर 15 को। देखिए क्वेश्चन नंबर 15 इधर हमारा आ रहा है। क्वेश्चन नंबर 15 देखिए, ये सब क्वेश्चन कई बार पूछे गए हैं, आप लोग ध्यान रखिएगा। यहाँ पर हमारा है कि एल्यूमिनियम का अयस्क, ठीक है। चलिए एल्यूमिनियम का अयस्क आपको बताना है क्या होगा। तो एल्यूमिनियम का फेमस अयस्क जो है वे हमारा क्या है, बॉक्साइट, ठीक है। चलिए याद रखिएगा, तो क्या है हमारा बॉक्साइट। कई बार पूछा गया है ये सब क्वेश्चंस, हमारे क्या हो जाएगा यहाँ पर, बॉक्साइट हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। और यदि आपको यहाँ पर बॉक्साइट का सूत्र कहे तो आपको मैंने इसके पहले वाले वीडियो में क्वेश्चन नंबर 4 में आपको मैंने बताया थे, ठीक है, कि बॉक्साइट का रासायनिक सूत्र भी आपको मैंने बताया था। तो यहाँ पर इसका चलिए आपको मैं यहीं पर भी बता दूं और एक बार, तो इसका रासायनिक सूत्र क्या हो जाएगा हमारा, A L two O three into two H two O, clear. ये हमारे क्या है, बॉक्साइट का रासायनिक सूत्र है, ठीक है। एल्यूमिनियम का अयस्क हमारा क्या हो गया, बॉक्साइट, और इसका रासायनिक सूत्र ये वाला हो गया। यहाँ पर सिर्फ अयस्क पूछा गया है तो सिर्फ यहाँ पर बॉक्साइट लिख करके छोड़ देना है, ठीक है। यदि आपसे पूछा रहे कि बॉक्साइट का रासायनिक सूत्र लिखे मतलब क्या होगा, ठीक है, ऑप्शन वहां पर दिया रहे चार गो, तो उसमें से एक हमारा ऑप्शन में ये वाला हो सकता है, तो वही वाला हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन देख सकते हैं, क्वेश्चन अगला क्वेश्चन हमारे क्या है, क्वार्टजाइट किस प्रकार का सेल है। तो ये हमारा कैसा सेल है, तो कायांतरित सेल है, ठीक है। चलिए ये क्वेश्चन नंबर 16 है और यहाँ पर पूछा गया क्वार्टजाइट किस प्रकार का सेल है, तो ये हमारा कैसा सेल होता है, कायांतरित सेल होता है, ठीक है। चलिए तो इसका आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, कायांतरित सेल, ठीक है, कायांतरित सेल हो जाएगा, ठीक है ना। इस प्रकार से इसका राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारा, कायांतरित सेल हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारा देखिए क्वेश्चन नंबर 17, क्वेश्चन नंबर 17 आप लोग देख सकते हैं, ये हमारा क्वेश्चन नंबर 17 है, जो कि यहाँ पर पूछा गया है यह किसने कहा है, कहा कि, ठीक है, वर्तमान भूत की कुंजी है। यह किसने कहा था कि वर्तमान भूत की कुंजी है, ठीक है। चलिए आपको बताना है, कमेंट के माध्यम से आप लोग बता सकते हैं इसका आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा। चलिए आपको बता दूं कि इसका आंसर जो होगा वह हमारा होगा जेम्स हटन ने, ठीक है, जेम्स हटन, जेम्स हटन ने कहे थे कि वर्तमान भूत की कुंजी है। चलिए तो यहाँ पर इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा हमारा जेम्स हटन। इस प्रकार से क्वेश्चन नंबर 17 हो जाता है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 18 की ओर। ये हमारा क्वेश्चन नंबर 18 आ गया। क्वेश्चन नंबर 18 में यहाँ पर क्या कहा गया है कि धनबाद किसके लिए प्रसिद्ध है, ठीक है, धनबाद किसके लिए प्रसिद्ध है आपको बताना है, ठीक है। धनबाद जो है वे हमारा मुख्यतः किसके लिए प्रसिद्ध है, तो कोयला के लिए, ठीक है। चलिए किसके लिए प्रसिद्ध है धनबाद, कोयला के लिए प्रसिद्ध है। तो इसका आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारा, कोयला, ठीक है।
धनबाद जो है वे हमारा कोयला के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 आप लोग देखिए यहाँ पर क्या कहा गया है कि ग्रेनाइट के ज्वालामुखीय प्रतिरूप को क्या कहते हैं, ठीक है, आपको बताना है ग्रेनाइट के ज्वालामुखीय प्रतिरूप को क्या कहते हैं। क्या कहते हैं हम लोग? तो इसको हम लोग कहते हैं रायोलाइट। क्या कहते हैं? रायोलाइट, ठीक है। तो ग्रेनाइट के ज्वालामुखीय प्रतिरूप को क्या कहते हैं? तो हम लोग कहते हैं रायोलाइट कहते हैं। तो यहाँ पर इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा? रायोलाइट, ठीक है। इस प्रकार से क्वेश्चन नंबर 19 हो गया। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 20 को। देखिए क्वेश्चन नंबर 20 यहाँ पर क्या कहा गया कि आग्नेय सेल की कौन सी भाग कॉन्कोडेंट नहीं है, ठीक है, आपको बताना है आग्नेय सेल का कौन सी जो भाग जो है अभी हमारा कॉन्कोडेंट नहीं है। तो यहाँ पर इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा? इसका हो, हो जाएगा हमारा डाइक, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर इसका हम लोग लिखते हैं आंसर, तो क्या हो जाएगा हमारा? डाइक, ठीक है। तो देखिए डाइक जो है वे हमारा आग्नेय सेल की आ, आ, कौन सी भाग जो है वह कॉन्कोडेंट नहीं है। तो आग्नेय सेल की कौन सी भाग हमारा कॉन्कोडेंट नहीं है? तो हमारा डाइक भाग जो है वह हमारा आग्नेय सेल की कॉन्कोडेंट नहीं है। चलिए इस प्रकार से यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 20 तक हो जाता है। हम लोग आते हैं, अब हम लोग देखेंगे अगला वीडियो में जिसमें 21 नंबर से क्वेश्चन शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा वीडियो पार्ट 2 था। आप लोग यदि इसके पहले वाले वीडियो नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां पर जाकर के आप लोग देखिए, ठीक है। चलिए तो बस इस, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।